नमस्कार में मिलना लेमिनेस नीज लाई में आप सभी तर शुक्वों का स्वागते खबरों के रबढ़ने से बिले एक नजर हेडलाइन्स पर इमाचल में ताजा बर्भवारी और बारिश पाँज जीलो में इंस खलंकी चेदावनी मुझे मेरी बिली से बचाओ पीजेपी की नेत्री किस पती ने लगाई प्रिस से गुहाँ मुझे मिभाग के अनुसार बुर्वार के लिए सुबे में रेट अलर्ट जारी किया लिया सोनन बिलासपूर हमिरपूर शिम्ला मंडिक कांगणा उना में अगले तीन धंडों में बारिश का अनुमार है उद्वार को प्रदेश के अधिक्तम तापमान में बड़ो तुरी हुई उना में अधिक्तम तापमान 22.00 सोलन में 20.00 सुसंदर नगर में 19.9 विलासपूर में 18.8 कांगणा हमिरपूर में 18.5 और कांगणा में 10.666 के अलावा खुलू और लाहुर की उची चोटियों पर भारी बर्पबारी हुई पहाड़ों में दो दिमस से बर्पबारी होने से खाटी के निशली लाफ़ों में गडाकी की धन पढ़ रही है 19 के अखाड़े में कई सीचे ऐसी है, जह मुश्किर हो सकती है 19 के अखाड़े में मध्यवरेश की और कि सीटों के लिए CIC पार्टियों की कस्रत तेज हो रही है 19 की तयारी अठर के नतीजों को मिधान में रख कर की जा रही है मिधान सभा चुनाओं के नतीजों को आधार बनाए तो बीजीपी के लिए नौ सीटे जबकी कॉंग्रेस के लिए एक दर्ज सीटों पर खत्रात परकरार है हाला कि बीजीपी और कॉंग्रेस दोनों ही भिरहाल अपने पत्रे खोलने के लिए दयाद नहीं है मद्धि प्रिदेश के सीधी जिल्ले में जिला बन्चाय सदस्य और भाच पाने तरी उशा वो बल पर उनके पती नहीं प्रताडिक करने का आरूप लगाया है फिरिद पती अजीत पतेल ने पत्नी उशा की हिलाव थाने में प्रताड़ी करने और जान से मारने और जाजात में हिस्सा मांगने का आरूप लगाते हुए शिकायत दर्ज करवाई है फिर इस अजित का किरना है कि वह और उशा गरी पांच माहस से अलग रह रही है फिर भी वह उसके परिशान करती है और जान से मारने की दूप की दिती है तिलाल प्लीज ने शिकायत तर्जकर मामले कीचा शुरू करती है तो ख़वरों में आज के लिए इतना है में इस ने दर की ख़वर देखने के आज प्लेश्टोर से में इस हिंदी एप दो नुक्तरर हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें तक रिधाने वाज